हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल learning station पे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज मैं इस वीडियो में जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है CENTRAL TENDENCY से रिलेटेड। इसमें मैं डिस्कस करूँगा मीन के बारे में। तो मीन बेसिकली क्या होता है, एवरेज होता है। हमारे पास ग्रुप्स में दिया होता है नंबर या ungrouped दिए जाते हैं, कोई डाटा दिया जाता है तो उनका एवरेज निकालना होता है, वो होता है हमारा मीन। अभी देखते हैं, तो ये क्वेश्चन आया था किसी क्वेश्चन पेपर में, मुझे एग्जैक्टली पता नहीं कौन सी ईयर में, तो शायद 2019 में या 2020 में आया था। इसमें क्या था, ये 16 मार्क्स के अकॉर्डिंग क्वेश्चन आया था कि calculate the mean from the following. अगर हमें फॉर्मूला आता है तो हम ईजी से कर सकते थे और इतना इतना ज़्यादा लेंथ ये है नहीं था। तो चलिए कर, करते हैं इसके बारे में। तो पहले मीन के बारे में, मीन क्या होता है बेसिकली, मीन्स की जो सिंपल डेफिनेशन है वो क्या होता है, एवरेज फाइंड आउट करना। अभी अगर हमारे पास कोई ungrouped data है जिसमें उसकी ग्रुपिंग नहीं की है, ऐसे दिया हुआ है कि नंबर्स है, ये 10 बच्चों के नंबर्स हैं, मान लीजिए मैंने नंबर लिए हैं X one, X two, X three and so on X ten तक, तो इनका मीन क्या होगा, इन दसों का एडिशन डिवाइडेड बाय टेन। तो मीन क्या होता है, sum of all the numbers divided by कितने नंबर्स हैं, मतलब जितना है उसकी total values divided by total numbers, कि कितनी बार वो हुआ है या कितने नंबर्स हैं या कितने बच्चों के नंबर्स हैं। ऊपर वाला हो गया उनका मीन, जैसे मीन फाइंड आउट करना है कि 10 बच्चे हैं इनका मीन फाइंड आउट करो, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, 10 मीन होगा उनका नंबर्स का एडिशन डिवाइडेड बाय उनका टोटल नंबर्स। उसके बाद देखते हैं हम इसके मेथड्स। तो सबसे पहले लॉन्ग मेथड, इसका फॉर्मूला क्या है, M is equal to summation of F F X divided by N. तो एम क्या है हमारा मीन, समीशन क्या है sum of all the F X, F X multiply of frequency and mid point. तो हमारे पास क्या है इस क्वेश्चन में, हमारे पास क्लास इंटरवल दिया हुआ है। जैसे हमारे पास फर्स्ट है 0 से 10 तक ये वाला, उसके बाद हमारे पास है 10 से 20 तक, फिर है 20 से 30 तक, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60। वैसे जनरली देखा जाए तो ऑपोजिट ऑर्डर में होता है, मीन्स डिक्रीजिंग ऑर्डर में होता है। यहाँ पर हमारे पास इंक्रीजिंग ऑर्डर में है और हमारे पास फ्रीक्वेंसी दी गई है 6, 8, 15, 16, 21 और 4। तो हमें क्या है बोला है फाइंड आउट करने को, इतना हमें सिर्फ दिया हुआ था क्वेश्चन में और हमें बाकी खुद निकालना है। तो सबसे पहले निकालना है मिड पॉइंट। तो मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं, जो हमारा क्लास इंटरवल है 0 जमा ten divided by two, means जो हमारा इंटरवल है दोनों का सम करके हमारे पास जो आएगा वो आ जाएगा हमारा मिड पॉइंट। इसी तरह टेन ट्वेंटी से आ जाएगा फिफ्टीन, ट्वेंटी थर्टी से आएगा twenty five, thirty forty seventy divided by two thirty five, ऐसे ही फोर्टी फाइव और फिफ्टी फाइव। ये आ गया हमारे पास इसका मिड पॉइंट। तो मिड पॉइंट निकालने के बाद अभी हमारा नेक्स्ट काम क्या है कि हमने निकालना है इसका एफ़ एक्स। तो एफ़ एक्स निकालने के लिए क्या है, हमारे पास एफ़ आ गया, हमारे पास एक्स आ गया, हमने क्या है एफ़ एक्स निकाल देना। तो एफ़ एक्स क्या है, सिक्स इंटू मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई की हमारे पास थर्टी आ गया, eight into fifteen one twenty, fifteen into twenty five three seventy five, sixteen into thirty five five twenty five, twenty one into forty five nine forty five, four into fifty five two twenty. तो ये आ गया हमारे पास इसका एफ़ एक्स। तो हमने इसका समीशन निकाले, समीशन हमारे पास आया two thousand two hundred fifteen. तो हम हमने इसका निकालना है अभी मीन। तो मीन क्या होता है, हमारी फ्रीक्वेंसी का सम, हमारा total F X sum of F X divided by हमारी फ्रीक्वेंसी का सम। तो फ्रीक्वेंसी का सम क्या है, इन सभी का एडिशन किया हमने, six plus eight plus fifteen plus sixteen plus twenty one plus four. तो जो हमारे पास आया वो हमने क्या कर दिया, इसमें ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद इसको सोल्व किया तो हमारे पास वैल्यू आई thirty one point six four. अभी अब अगर हम इसको राउंड ऑफ करते हैं तो अप्रोक्सीमेटली ये कितने के इक्वल है, ये आती है थर्टी टू के इक्वल। तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट है इसका शॉर्ट मेथड, कि इसको शॉर्ट मेथड से करके देखते हैं। ये लॉन्ग मेथड है, इसकी कैलकुलेशन थोड़ी लंबी जाती है। तो शॉर्ट मेथड में क्या है हमारे पास, सेम उसी तरीके से जैसे था, हमने इंटरवल वैसे लिख दिया, अपनी फ्रीक्वेंसी वैसे लिख दी, पूरी लाइन्स इधर लगा दी, इधर क्लास इंटरवल लिख दिया, मिड पॉइंट भी लिख दिया, यहाँ तक पीछे वाले की तरह सेम है। अभी हमारा नेक्स्ट काम इसमें क्या होता है कि हमको फाउंड आउट करना है, इसका फॉर्मूला देखें तो फॉर्मूला होता है M is equal to A plus summation F X divided by N into I. A क्या है हमारा एज्यूम्ड मीन, उधर क्या है समीशन एफ एक्स, वही कि एफ एक्स का सम, उसके बाद एन क्या है सम ऑफ फ्रीक्वेंसीज, और हमारा आई क्या है क्लास इंटरवल। तो क्या है हमारे पास, क्या है मिड पॉइंट हमने निकाल दिया है, हमारे पास फ्रीक्वेंसी आ गई। हमें क्या चाहिए, हमें स्मॉल एक्स चाहिए, जो क्या है हमारा निकलेगा फॉर्मूले से X capital X mid point minus assumed mean divided by interval. तो उसको निकालते कैसे हैं, इसमें बेसिकली क्या करते हैं, हमें एज्यूम्ड मीन चूज़ करना पड़ता है, चूज़ करना होता है। तो एज्यूम्ड मीन हम कैसे चूज़ करते हैं, हम देखते हैं हमारी फ्रीक्वेंसी कितनी है, सेवनटीन सेवेंटी। तो हम फ्रीक्वेंसी को क्या करते हैं, सेवनटीन है हमारे पास, तो हम सेवनटीन डिवाइडेड बाई टू कर देंगे, तो हमारे पास क्या आ रहा है, थर्टी फाइव आ रहा है। तो हमने देखना है कि जो थर्टी फाइव है वो किसके नियरेस्ट है सबसे ज़्यादा। तो हमारे पास क्या है, हमने अपनी फ्रीक्वेंसी में देखना है, तो सबसे नियरेस्ट थर्टी थर्टी के क्या है, ट्वेंटी वन। तो हमारा एज्यूम्ड मीन क्या होगा, उस फ्रीक्वेंसी के सीरियल में सामने में जो हमारा मिड पॉइंट आएगा, मीन्स हमारा एज्यूम्ड मीनिंग क्या आ रहा है, फोर्टी फाइव। तो हमारा एज्यूम्ड मीनिंग आ गया फोर्टी, एज्यूम्ड मीन आ गया फोर्टी फाइव। अभी हमने इसको फॉर्मूले में पुट करना है, फॉर्मूला है X is equal to X minus A. अब ये स्मॉल एक्स का फॉर्मूला है X minus A divided by inter I interval, class interval. तो इंटरवल हमारे पास कितना है, हर देख हर उसमें देखो तो टेन टेन का इंटरवल है, तो वो हमारे पास इंटरवल आ गया टेन, और फर्स्ट है हमारा एक्स माइनस ए। तो एज्यूम्ड मीन कितना है फोर्टी फाइव, और हमारा एक्स ये कितना है फर्स्ट, एक्स कितना है फर्स्ट में हमारे पास है five, five minus forty five divided by ten, thirty, ये आ गया thirty divided by ten minus thirty divided by ten, ये आ गया हमारे पास नहीं forty, sorry five minus forty five, ये आ गया हमारे पास फोर्टी, फोर्टी आ गया हमारे पास forty divided by ten minus का फोर्टी डिवाइडेड बाई टेन, तो हमारा आंसर क्या आ रहा है माइनस फोर।
इसी तरह अगर हम नेक्स्ट करते हैं तो हमारा क्या है फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन माइनस फोर्टी फाइव ये आएगा माइनस का थर्टीन डिवाइडेड बाय टेन, तो ये आ जाएगा माइनस थ्री। उसी तरह twenty five minus forty five minus का ट्वेंटी डिवाइडेड बाय टेन वो आ गया हमारे पास माइनस टू। उसी तरह थर्टी फाइव क्या बोलते हैं माइनस का forty five is equal to ten minus का टेन डिवाइडेड बाई टेन वो आ गया हमारे पास माइनस वन, और नीचे वाला है fifty five minus forty five divided by ten, ये आ गया टेन डिवाइडेड बाई टेन हमारे पास प्लस का वन। अभी हमने क्या निकालना है, निकालना है F X, F into X. तो एक्स हमारे पास कौन सा है ये वाला, और एफ कौन सा है हमारे पास ये वाला। तो ये सामने वाले का सामने वाले के साथ मल्टीप्लाई करते जाना है। Six into minus four minus twenty four, eight into minus three minus twenty four, इनका मल्टीप्लिकेशन करने के बाद हमारे पास आ जाता है। अब जब इनका हम सम करते हैं तो हमारे पास क्या आता है minus twenty four minus twenty four minus thirty minus sixteen. अभी चाहे इनमें सम हो रहा है बट साइन क्या है माइनस का है, तो माइनस माइनस ऐसे करके इनका प्लस हो जाता है, प्लस हो जाता है और साइन रहता है माइनस का। हमारे पास आता है माइनस का नाइन्टी फोर प्लस का फोर, तो आंसर क्या आ जाता है हमारे पास समेशन एफ एक्स माइनस का नाइन्टी। अभी क्या करते हैं हम इसको फॉर्मूले में अगर पुट करके देखें तो हमारे पास क्या आता है, अज्यूम्ड मीन हमारे पास था फोर्टी फाइव, तो हमने फोर्टी फाइव भरा प्लस समेशन एफ एक्स हमारे पास आया माइनस नाइनटीन और एन कितना है हमारे पास सेवनटीन, सेवेंटी, तो सेवेंटी इंटू इंटरवल कितना है टेन, तो टेन सेवन से जीरो से जीरो कैंसिल और हमारे पास क्या बचा सेवन, तो ninety divided by seven minus का, तो नाइन्टी डिवाइडेड बाई सेवन आता है हमारे पास twelve point eight five seven, इसको डिवाइड करके तो हमारा क्या आता है एज्यूम्ड मीन क्या आता है assumed mean forty five minus twelve point eight five seven. तुम्हारी वैल्यू क्या आ रही है mean is equal to thirty two point one four which is approximately equal to three two thirty two. Means अगर हम उसको राउंड ऑफ करते हैं तो डिजिट्स के पॉइंट के पीछे वाली रकम क्या है फाइव से छोटी है, तो इसका क्या है राउंड ऑफ करके कोई चेंज नहीं आएगा तो थर्टी टू आ जाएगा। तो अगर हम देखें तो दोनों में क्या है हमारे पास, दोनों में वैल्यू थर्टी टू, इधर भी अप्रोक्सीमेटली थर्टी टू है और पीछे वाले में भी अप्रोक्सीमेटली थर्टी टू है। तो ये आ गया हमारा मीन का। तो आज के लिए इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Thanks for watching.